हेलो साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। और मैं जो है आप लोगों को अंबेडकर जी के जीवन की पूरी गाथा शुरू से आखिर तक बताने की कोशिश कर रहा हूँ, जिसमें कि अभी जो उनका जन्म और बचपन हो चुका है, फिर उनका शादी और शिक्षा, तो शादी और शिक्षा का भी पार्ट चल रहा है, जिसमें मैंने बताया था कि वो अमेरिका से, अमेरिका में शिक्षा ग्रहण करके फिर London गए थे। तो London में कुछ दिन तो शिक्षा ग्रहण की, लेकिन उसके बाद जो महाराजा संभाजी राव जी, जो भी उनके मुआहदा हुआ था, यानी जो भी उनसे एग्रीमेंट हुआ था, उस एग्रीमेंट की अवधि समाप्त हो गई थी। फिर भी उन्होंने कोशिश की तो उन्हें एक साल के लिए फिर भी मिल गया, लेकिन उसके बाद वो अवधि समाप्त हो गई। तो उस अवधि समाप्त होने के बाद वो London से वापस इंडिया आ रहे थे। तो इंडिया आने के बाद, अब इंडिया जब आ, London से वापस जब आ रहे थे, तो वो, वो पूरा आपके सामने मैं पूरी बात बताऊंगा, जिससे आप लोग को समझ में आ जाएगा। अगर आप लोग इमेजिन करेंगे तो वो पूरा दृश्य आपकी आंखों के सामने आना शुरू हो जाएगा। तो London छोड़ने जो मैंने बताया था, यानी एपिसोड नंबर 11 में जो मैंने बताया था, एपिसोड नंबर 11 में बताया था कि यह 1917 से लेकर चार वर्ष की अवधि तक अपना, यानी 1917 से लेकर चा, चार वर्ष बाद भी, यानी चार साल बाद भी अगर वो दोबारा से अपना विद्याध्ययन कार्य प्रारंभ करना चाहते हैं तो वो दोबारा से कर सकते हैं। ये यूनिवर्सिटी ने उन्हें परमिशन दे दी थी। वो क्यों दे दी थी? वो इसलिए दे दी थी क्योंकि वो एक काबिल और पढ़े लिखे बहुत ही काबिल इंसान थे। उनकी योग्यता को देख कर दी थी। उनको इसलिए नहीं दिया, दिया था कि आप एक ऐसे नॉर्मल, अगर नॉर्मल इंसान अगर है, अगर वो कहता है तो वो उनको परमिशन नहीं मिलेगी। वो परमिशन इसलिए दी गई थी कि वो एक ब्रिलियंट और बहुत ब्रिलियंट स्टूडेंट थे, इसलिए उन्हें परमिशन ये दी गई थी। तो London छोड़ने में डॉक्टर अंबेडकर को कोई खुशी नहीं हुई, यानी जब वो London से, क्योंकि जब London से वापस आ रहे थे तो उन्हें कोई खुशी नहीं थी, वो बहुत दुखी होकर वापस आए थे। क्यों? क्योंकि उन्होंने उन्हें अपना अध्ययन कार्य जो करना था वो वो अध्ययन कार्य नहीं कर सके। तो कोई डिग्री किए बिना वहाँ से वापस आना उनके लिए बहुत ही दुख की बात थी। उन्होंने अपने सारे सामान को, अपनी जो बहुमूल्य, जिसमें बहुमूल्य यानी जो उनका सामान बहुत ज़्यादा नहीं था, कुछ चंद कपड़े ही थे, लेकिन उसमें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो थी उनकी बुक्स। आज हम बहुमूल्य चीज़ें किसको कहते हैं? सोने को कहते हैं, चांदी को कहते हैं और कपड़ों को कहते हैं, लेकिन आज हम किताबों को बहुमूल्य नहीं समझते हैं, इसीलिए किताबें की वैल्यूएशन ख़त्म होती जा रही है साथियों। तो इस चीज़ को हमें बहुत ध्यान देना होगा कि जो हमारी बुक्स हैं उनको हमें बहुमूल्य बनाना होगा, यानी सोने से भी ज़्यादा हमें उनकी कीमत को समझना होगा। अगर हम समझते हैं तभी उन्हें हम बहुमूल्य समझेंगे। हमारे इनकी जिसकी कोई बहुमूल्य मतलब वो चीज़ होती है जिनकी कोई भी वैल्यू ना हो, जिसकी कोई मतलब इतनी ज़्यादा वैल्यू थी उनके नज़र में, इतनी ज़्यादा थी कि यानी सोने से भी ज़्यादा उन किताबों को वो वैल्यू, यानी उन किताबों को बहुत ज़्यादा इज्जत से मतलब समझ लिए कह देते थे या बहुत ज़्यादा वो अहमियत देते थे। तो उन्होंने Messrs Thomas Cook and Sons को सुरक्षित पहुंचाने के लिए सौंप दिया था।
तो आप यहाँ पे हर एक पॉइंट को बहुत अच्छे से नोट करते जाइए, कहाँ कहाँ कैसे कैसे उन्होंने काम किए, किस किस तरीके से उन्होंने अपनी बुक्स को पहुँचाने की कोशिश की। उधर एक ट्रेन द्वारा वुलेन से मार्सलीज पहुँचे और वहाँ से वो कैसरे हिंद पर बॉम्बे के लिए रवाना हो गए। यानी वो जो है कैसरे हिंद यानी एक जहाज़ का नाम था, उस पर वो रवाना हो गए इंडिया आने के लिए। तो डॉक्टर अंबेडकर के परिवार वालों को पहले ही आने की सूचना भेज दी भेज दी भेज दी थी। उन दिनों महायुद्ध चल रहा था, जिस वक्त अंबेडकर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी पढ़ाई दौरान ये सारी चीज़ें कर रहे थे, उस वक्त जो है आपका विश्व युद्ध चल रहा था। तो टापड़ों से जहाज़ को जल जिससे फिर अगर महायुद्ध चल रहा था, उस वक्त महायुद्ध चलने के टापड़ों यानी थपेड़ों से थपेड़ों से यानी जो महायुद्ध चला तो हर आदमी चाह रहा था कि मैं जीत जाऊँ, मैं जीत जाऊँ। तो जिस जो जिस देश का जहाज़ आ रहा था उसको वो नष्ट करना चाह रहे थे। तो थपेड़ों से जल, जहाज़ को जलमग्न कर दिया। उन दिनों समुद्री यात्रा करना बहुत ही खतरनाक हो गया था, जिस वक्त डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो है जहाज़ से इंडिया आ रहे थे, उस वक्त मतलब यानी पानी के रास्ते का सफ़र बहुत ही खतरनाक था। एक दिन परिवार वालों को अखबार में पढ़ा कि लंदन से हिंदुस्तान आने वाला जहाज़ समुद्र में डूब गया साथियों। तो ये बात सुनकर उनके जो घर वाले थे उनको बहुत ही दुख हुआ, बहुत ही परेशानी हुई कि आ, अब उन्हें लगा कि जो है शायद वो डॉक्टर अम्बेडकर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी उसी में दफन हो, मतलब ख़त्म हो गए हैं, ये बात उन लोगों ने सोची। संभवतः डॉक्टर अंबेडकर भी उसी में होंगे। मतलब ये दिमाग उनके आ गया कि जब नॉर्मली कोई कोई चीज़ होगी कि अगर ऐसी कोई चीज़ होती है तो लोग सोचने लगते हैं कि जो है इस तरह का हो सकता है, हो गया हो कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर उसी जहाज़ में हो और वो जो जहाज़ डुबो दिया गया है तपेड़ों दे देकर, हो सकता है उसमें वो डूब गए हों। तो तो उन अब सारे घर वाले शोक का वातावरण छा गया, यानी इतनी बड़ी परेशानी सुनकर उनको उनको शोक लग, मतलब शौक लग गया और वो शौक से मतलब शोक से परेशान हो गए। यानी ये कहानी, ये ये चीज़ सुनकर, यानी सुन, क्योंकि जब जहाज़ डूब गया उन्हें ये नहीं पता था कि जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर दूसरे जहाज़ में आ रहे हैं। तो तार <clears throat> छा गया, तारों का ये आदान प्रदान हुआ। तो यानी जो तार मतलब, तार मतलब वो होता था खतों, खत का, खत का जब आदान प्रदान हुआ, यानी इधर से खत वहाँ गया, उधर से खत वहाँ यहाँ आया, तो उन्हें पता चला कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कैसरे हिंद से आ रहे हैं, जो कि सुरक्षित हैं। बाद में यह मालूम हुआ कि जहाज़ में उनका सामान आ रहा था, वह सामान डूब गया है। जो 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 जहाज़ लंदन से इंडिया आ रहा था, दूसरा जहाज़ कैसरे हिंद के अलावा, उसमें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का पूरा सामान था, जिसमें कुछ बहुमूल्य किताबें थीं जिनकी कोई वह बहुत ज़्यादा कोई वैल्यूएशन नहीं थी, वो भी डूब गया, जिसके कारण उनकी किताबें समुद्र में डूब गईं।
तो डॉक्टर अंबेडकर को बड़ा दुख हुआ, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को इस बात का दुख हुआ कि उनकी बहुत ही कीमती चीज़ें, बहुत ही कीमती चीज़ें वो समुद्र में डूब गईं। तो क्योंकि उनमें से द्वारा इकट्ठी गए सभी बहुमूल्य पुस्तक जिन्हें वह जान से प्यार करते थे, यानी बड़ी मेहनत से, बड़ी लगन से उन्होंने किताबें इकट्ठा की थीं, जिसके कारण क्या हुआ साथियों कि उन्हें वो किताबें बहुत मतलब बहुत मुश्किलों से मिली हुई थी, जो कि वो समुद्र में डूब गई। 21 अगस्त सन उन्नीस सौ सत्रह को डॉक्टर अंबेडकर साहब वाया कोलंबो कोलंबो पहुँचे। यानी 21 अगस्त 1917 को डॉक्टर अंबेडकर वाया कोलंबो कोलंबो से बॉम्बे पहुँचे। यानी धीरे वहाँ London से कोलंबो कोलंबो से फिर बॉम्बे पहुँचे। परिवार से के सभी सदस्य बड़े आनंदित हुए, यानी आनंदित मतलब बहुत ज़्यादा खुश हुए। श्री संभाजी बाघमारे ने शीघ्र ही एक सभा का आयोजन किया। जो संभा बाघमारे थे उन्होंने एक सभा का आयोजन किया ताकि डॉक्टर अंबेडकर को शैक्षणिक की उपलब्धियाँ यानी गिनाई जा सकें या उनको जो है कह सकते हैं उनको लोगों के सामने बताया जा सके। डॉक्टर अंबेडकर साहब ने सभा में उपस्थित को ठीक नहीं समझा, यानी ये नहीं कहा कि मैं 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 बहुत ज़्यादा डिग्रियां हासिल मैं करके आया हूं तो मैं सबके सामने दिखाता फिरूं, सबको बताता फिरूं, तो ये काम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने नहीं किया, बिल्कुल भी नहीं किया। उन्होंने उस उस सभा में जाने जाने के लिए यानी जाने से इनकार कर दिया साथियों। तो समझा और अपने अपने सामने अपनी प्रशंसा सुनना नहीं चाहते थे वो। अतः सभा की समाप्ति पर अध्यक्ष और वक्तागण डॉक्टर अंबेडकर साहब के घर गए घर गए और वहाँ जाकर बधाइयाँ दी। यानी जब कोई बाहर से पढ़ कर आता है या डिग्रियाँ मतलब जो उन्होंने जो भी डिग्रियाँ हासिल की थी वहाँ से आने के बाद जो है उन्होंने क्या किया, उनको जाके बधाइयाँ दी। बधाइयाँ दी तब और बाद में डॉक्टर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब के प्रति अपनी जो कृतज्ञता थी उसको प्रकट किया। यानी कृतज्ञता मतलब कह सकते हैं अपने जो भाव थे उन्होंने उनके सामने प्रकट किए और <clears throat> आश्वासन दिया कि वह अपनी व्यक्तिगत उपलब्धियों को दलित समाज के उत्थान के लिए और यानी उसको आगे बढ़ाने के लिए लगाएंगे और अपने लोगों की उन्नतिशील जागृति के लिए वो व्यापक आंदोलन का की संरचना करेंगे साथियों। तो आज आज का एपिसोड यहीं पे मैं आज समाप्त करता हूं और आप लोग जो भी चीज़ें नॉलेज मिल रही है उसको बिल्कुल लिखें, लिखते भी जाएँ, जो भी आप इस वीडियो को देखें लिखें साथ में साथियों। ऐसा नहीं अगर आप लिखेंगे तो आपको पूरी की पूरी नॉलेज, भरपूर नॉलेज मिल जाएगी और आपको पता हो जाएगा कि जो है आगे क्या क्या हो रहा है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने किस तरह से हमारे समाज को बढ़ाने के लिए और अपनी एजुकेशन को पाने के लिए क्या क्या प्रयास किए साथियों। तो इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और पास में बेल आइकन है उसको प्रेस करें साथियों। तो अब आगे का जो एपिसोड है वो बड़ौदा के कटु अनुभव। तो अब देखिए यहाँ पे जैसे जैसे हम इस कड़ी में यानी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के जीवन में जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे यहाँ पे तमाम की तमाम इतनी ज़्यादा रोचकता पैदा हो रही है, इतनी ज़्यादा रोचकता पैदा हो रही है कि बस यही मन करता है कि बस सुनते जाएँ सुनते जाएँ और वक्त जो है, वक्त ख़त्म ना हो और इस चीज़ को जो बराबर हमें नॉलेज मिल रही है, इस नॉलेज को बहुत ज़्यादा हम अच्छे से प्राप्त कर सकें। तो कल जो, कल का जो एपिसोड नंबर तेरह होगा, उस एपिसोड नंबर तेरह में बड़ौदा के जो जहाँ पे बड़ा डॉक्टर जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी जो जहाँ पे नौकरी करने के लिए गए हुए थे, जो दस साल का मुआहदा करा था, वहाँ पे जब नौकरी करने के लिए गए थे तो वहाँ पे क्या उन्हें अनुभव हुए, क्या कटु अनुभव मतलब बहुत ही कठिन यानी बहुत ही परेशानी भरे क्या अनुभव हुए, उनके बारे में जानेंगे साथियों। तो गुड बाय।